होंगे, स्वस्थ होंगे, सकुल सकुशल होंगे। जल्दी से आप लोग वीडियो को शेयर कर दें और लाइक का बटन दबा दें। सभी को मैं कमेंट पढ़ूंगा, जैसा कि सतीश राज हैं good evening, Amit Kumar good evening, Kaushal Kumar good evening, Chhoti good evening, Pritam Kumar good evening. चलिए प्यारे बच्चों, आप लोग जल्दी से शेयर कर दें। और आज जो है याद रखिएगा सामाजिक विज्ञान का Model Paper होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न को। आज भी आपका जो प्रश्नों की संख्या होगी वह अस्सी होगी, याद रखना है बच्चों। तो जल्दी से आप लोग शेयर कर दें, जल्दी से बच्चे जुड़ जाएं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला सेशन है, पहला क्वेश्चन का, उसको प्रारंभ करते हैं। हाँ हाँ, पहला क्वेश्चन है, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? जी हाँ बच्चों, जल्दी से आप लोग कमेंट दीजिएगा। इसका जो भी आपका क्वेश्चन होगा उसका जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। Rahul Kumar good evening sir ji, good evening बच्चों। चलिए, तो इसका जो आपका क्वेश्चन है इसका आंसर देना है, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बिस्मार्क, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए जल्दी करिएगा आप लोग, <clears throat> इसका आंसर आपका सी था। दूसरा प्रश्न है, यूरोप वासियों यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? जल्दी से आपको बताना है कि किस जो आपका यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान रहा। ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है बच्चों, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यूनान का। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। राहुल मेरा भी क्लास कीजिएगा सर, आप लोग करते कहाँ हैं, मात्र दो पौले का आप लोग का रहता है। चलिए अगला प्रश्न उसको देखिएगा, war and peace, war and peace किसकी रचना है? वार एंड पीस किसकी रचना है? अपना Bihar good evening sir ji, good evening. अपना वार एंड पीस किसकी रचना है? तो आप लोग जानते हैं कि यह टॉलस्टॉय की है। ऑप्शन आपका हो जाएगा। वार एंड पीस किसकी रचना है बच्चों, जल्दी से आपको बताना है। वार एंड पीस किसकी रचना है, जल्दी से आपको बताना है। इसका सही आंसर जो हो जाएगा याद रखना है, war and peace Leo Tolstoy का है। ऑप्शन आपको बी दिख रहा होगा प्यारे बच्चों। तीन नंबर प्रश्न का आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। जी हाँ, सतीश कुमार का ऑप्शन बी है, अमित कुमार का बी है।
अब अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका चार है, चार का इंतजार है। प्रश्न है आपका, मार्च 1946 ईस्वी में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? शिवांशका राज, प्रणाम सर जी। चलिए तो यहाँ देखिएगा बार एंड पीस जो आपका तो हो गया। अब देखिए चार नंबर प्रश्न है कि मार्च 1946 ईस्वी में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता को किस नाम से जाना जाता है? जल्दी से बताएगा। चार नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? तो वह हो जाएगा जिनेवा समझौता। ऑप्शन आपका हो जाएगा बच्चों ए हो जाएगा, जिनेवा समझौता होगा जी। ऑप्शन ए के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न उसको देखिएगा। प्रश्न नंबर आपका पाँच है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुई थी? लखनऊ समझौता किस वर्ष हुई थी? जल्दी से बताना है, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन ए है 1916, ऑप्शन बी है 1918, ऑप्शन सी है 1920 और ऑप्शन डी है 1922। तो देखिएगा सतीश राज का ए है, अपना बिहार का ए है, अमित कुमार का ए है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों ऑप्शन ए हो जाएगा, बिल्कुल सही है 1916। देखो जिस दिन से आप लोग का क्या है, प्रीतम कुमार, प्रीतम कुमार का सर ट्वेल्थ क्लास का Model Paper नहीं करवाते हैं, करवाएंगे, सभी को करवाएंगे, ठीक है। जिस दिन से देखना यहाँ पर आपको टेंथ वालों को करा रहे हैं तो उस दिन से टेंथ वाला ही बच्चा नहीं देख रहा है, तो हमें क्या है इसमें, हमारा क्वेश्चन करा रहे हैं, कल से नहीं कराएंगे टेंथ वालों को भी। तो यहाँ देखिएगा छः नंबर प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर आपका छः है, असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन प्रस्ताव वो कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था? बच्चों जल्दी से आपको बताना है। नीतू कुमारी हेलो सर। चलिए आप लोग बताइएगा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव किस वर, आ, किस अधिवेशन में हुआ था? तो छह नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा, याद रखना है दिसंबर 1920 ईस्वी में नागपुर में समझौता हुआ था। तो याद रखना है ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, तो सिक्स का ऑप्शन डी हो जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका सात है, जम जम जमशेद जी टाटा ने टाटा टाटा आयरन स्टील कंपनी की स्थापना कब की थी? Jamshedji Tata Tata iron steel company की स्थापना कब की थी? जल्दी से आपको बताना है। सात नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? जैसा कि सभी बच्चों ने आंसर कर रहे हैं तो याद रखना है जमशेद जी टाटा हैं, उनका सही आंसर हो जाएगा Tata iron and steel company का स्थापना 1907 ईस्वी में हुई थी। याद रखना है प्यारे बच्चों, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? जी हाँ बच्चों, जल्दी से बताना है, जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? ऑप्शन ए है ग्राम, बी है कस्बा, सी है नगर और डी है महानगर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, जल्दी से आप लोग बताइएगा। आप लोग एक डेडिकेशन के साथ पढ़ेंगे तो और सफलता मिलेगी। तो सर चलिए सब कोई बता रहे हैं, आपका आठ नंबर प्रश्न का आंसर डी हो जाएगा। सोनू कुमार जुड़ गए हैं, महानगरों में सबसे ज़्यादा जनसंख्या होती है। चलिए बच्चों, बहुत अच्छा लगा। अगला प्रश्न है, गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? जी हाँ बच्चों, बताना है गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे। तो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, पहला ऑप्शन है पूर्वी क्षेत्र, बी में है पश्चिमी क्षेत्र, सी है उत्तरी और डी है दक्षिणी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? तो ऑप्शन हो जाएगा पश्चिमी क्षेत्र से गिरमिटिया मजदूर को भेजा जाता था। ऑप्शन आपको बी हो जाएगा। सतीश कुमार का बी है, राहुल को, अमित कुमार का बी है। तो चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका दस है, गुटेनबर्ग गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था? गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था? जल्दी से आपको बताना है, गुटेनबर्ग का जन्म किस देश से, देश में हुआ था? जल्दी से बताइएगा बच्चों। गुटेनबर्ग का जन्म जो हुआ था वह जर्मनी में हुआ था। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। चलिए दस का बी आपका आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ अवस्थित है? भारत में प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ अवस्थित है? जल्दी से बताइएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न का आंसर आपको देना है। आप लोग के पास आवाज़ जा रही है तो जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताएंगे। जैसे सतीश राज का आंसर बी है, अमित कुमार का बी है। चलिए बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग जल्दी जल्दी इसका बताइएगा आंसर। तो याद रखिएगा ग्यारह नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा बरौनी, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? अल्टर नीतीश यादव आ गए हैं जी, गुड इवनिंग। तो यहाँ देखिए भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो भाखड़ा का मतलब हो गया भखड़ल। अब भखड़ल यानी कि कभी भी गिर सकता है ना, तो यह भखड़ल यानी कि सत पर टिका हुआ है, सतलज नदी हो जाएगा। याद रखना है, भाखड़ा नांगल परियोजना सतलज नदी पर टिका हुआ है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए बारह का सी होगा। जी हाँ, अगला प्रश्न उसको देखेंगे। ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है। ताप बिंदु विद्युत केंद्र का उदाहरण है। जल्दी से आपको बताना है, आपको तेरह नंबर प्रश्न का आंसर देना है बच्चों। जल्दी से आप लोग इसका आंसर करेंगे। तो ताप विद्युत केंद्र जो है वह बरौनी को कहा जाता है। ऑप्शन आपको याद रखिएगा बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, बरौनी होगा मित्रों। चलिए सर नेटवर्क स्लो चल रहा है, नेटवर्क वाला पर चले जाइए, ऑप्शन बी हो जाएगा। जी हाँ बच्चों, ऑप्शन बी हो जाएगा, बरौनी होगा बच्चों। चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका मैनग्रोव, मैंग, मैनग्रोव्स का सबसे अधिक विस्तार कहाँ है? जल्दी से आपको बताना है। मैं मैनग्रोव्स का सबसे अधिक विस्तार कहाँ होता है? जल्दी से आपको बताना है बच्चों। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा याद रखना है, जल्दी से आप लोग बताइएगा। चौदह नंबर प्रश्न का आंसर, इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह सुंदरबन में हो जाएगा। ऑप्शन आपको बी हो जाएगा मित्रों, ऑप्शन बी होगा चौदह नंबर प्रश्न का। अगला प्रश्न है उसको देखना है। प्रश्न है, भारत में लगभग कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? भारत में लगभग कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं? ऑप्शन आपको प्रतिशत में दिया गया है। ऑप्शन ए है पचास प्रतिशत, बी है सौ प्रतिशत, सी है डेढ़ सौ प्रतिशत और डी में है दो सौ प्रतिशत। जल्दी से आपको बताना है यह कितने प्रतिशत में पाए जाते हैं खनिज भारत में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों ऑप्शन सी हो जाएगा, डेढ़ सौ प्रतिशत पाए जाते हैं भारत में खनिज। अगला प्रश्न है उसको देखना है, भारत की कितनी जनसंख्या कृषि कार्यों में संलग्न है? याद रखना है प्यारे बच्चों, ऑप्शन आपको अवेलेबल है। भारत की कितनी जनसंख्या कृषि कार्यों में संलग्न है? ऑप्शन ए है एक तिहाई भाग में, ऑप्शन बी है दो तिहाई भाग में, ऑप्शन सी है एक चौथाई भाग में, ऑप्शन डी है तीन चौथाई भाग में। तो सोलह नंबर प्रश्न का आंसर आपको बताना है प्यारे बच्चों। सोलह का ये आंसर कर रहे हैं अपना बिहार सतीश राज सोनू कुमार यादव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो तिहाई, दो तिहाई में आपको कृषि सं, कृषि कार्यों में संलग्न होते हैं। याद रखिएगा भारत की कुल जनसंख्या आपको दो तिहाई कृषि करते हैं, खेती करते हैं, यानी कि किसान हैं। चलिए बच्चों अगला प्रश्न उसको देखिएगा। प्रश्न नंबर आपका सत्रह है, भारत में किस किस्म की कॉफ़ी उगाई जाती है? जी हाँ, बताना है बच्चों कि भारत में किस किस्म की कॉफ़ी उगाई जाती है, बनाई जाती है या उपजाया जाता है। जल्दी से बताइएगा। ऑप्शन है चीनी, बी है अरेबिका, सी है ब्राजीलियन और डी है अमेरिकन। तो जल्दी से बताइएगा किस किस्म के आपको कॉफ़ी यहाँ उगाई जाती है। सताईस सत्रह नंबर प्रश्न का आंसर आपका अपना बिहार डाले हैं ऑप्शन बी सही बात है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, अरेबिका होगा जी। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। आप लोग के पास आवाज़ जा रही है?
अगला प्रश्न है उसको चलेंगे, लेकिन आप लोग एक बार जोरदार तरीका से शेयर कर दें ताकि बाकी बच्चे भी और जुड़ जाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगला प्रश्न है, स्वर्णम चतुर्भुज महामार्ग से संबंधित नगर है। याद रखना है प्यारे बच्चों, जल्दी से बताना है, स्वर्णम चतुर्भुज महामार्ग से संबंधित नगर है, कौन सा नगर संबंधित रखता है? ऑप्शन ए है लखनऊ, बी है पटना, सी है गांधीनगर और डी है चेन्नई। स्वर्णम चतुर्भुज महामार्ग से कौन जुड़ा हुआ आपको शहर है, नगर है? जल्दी से बताना है। तो जल्दी से इसका अठारह नंबर प्रश्न का आंसर जो है आपको बताना है। भारत का नक्शा आप लोग जानते होंगे, बनाए होंगे बहुत बार, तो इस प्रकार से ऐसा रहता है, हमें तो बनाने नहीं आता है, तिरछा हो गया भाई लोग। तो यहाँ से आपको क्या होता है, यहाँ से आपको चतुर्भुज टाइप का बना हुआ है राजमार्ग, ठीक ना। तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा प्यारे बच्चों, चेन्नई से होकर के गुजरती है। अगला प्रश्न है उसको देखना है, चूना पत्थर के उपयोग मुख्य रूप से किस उद्योग में होता है? बताना है बच्चों, चूना पत्थर का उपयोग किस उद्योग में होता है मुख्य रूप से। चलिए अठारह उन्नीस नंबर प्रश्न का आंसर आपको बताना है। तो उन्नीस नंबर प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों ऑप्शन ही हो जाएगा, चूना पत्थर का उपयोग आपको सीमेंट बनाने में किया जाता है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। जैसे कि अमित कुमार का ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, बिहार में ग्रैंड ट्रैक रोड का राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या क्या है? आपको बताना है बीस नंबर प्रश्न कि बिहार में ग्रैंड ट्रैक रोड का राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या क्या है। बीस नंबर प्रश्न का आंसर आपको देना है। तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा बच्चों, याद रखना है। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, भारत भारत में कहाँ औरतें के लिए आरक्षण की व्यवस्था है? आपको बताना है प्यारे बच्चों जल्दी से कि भारत में कहाँ औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन ए है लोकसभा में, बी है विधानसभा में, सी है मंत्रिमंडल में और डी है पंचायती राज संस्था में। तो जल्दी से बताइएगा इक्कीस नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों। इक्कीस का अमित कुमार का डी है और देखते हैं अपना बिहार का इक्कीस का ए बताए हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा पंचायती राज संस्था में, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा मित्रों। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है, क्या होता है? ऑप्शन ए है स्त्री और पुरुष के बीच जैविक अंतर को बताना होता है। ऑप्शन बी में है समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाओं के बारे में बात करते हैं, या सी है बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, और डी है लोकतांत्रिक व्यवस्था में महिलाओं को मतदान न का मिलना। तो जल्दी से आपको बताना है लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा क्या अभिप्राय होता है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा बच्चों, समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाएं होती है। ऑप्शन आपको बी दिख रहा होगा, याद रखना है। बाईस नंबर प्रश्न का आंसर बी हो जाएगा प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न उसको देखना है, बिहार पंचायती राज अधिनियम महिलाओं के लिए आरक्षण व्यवस्था करती है। याद रखना है, बिहार पंचायती राज अधिनियम महिलाओं के लिए आरक्षण व्यवस्था करती है। ऑप्शन ए है चालीस प्रतिशत, बी है पचपन प्रतिशत, सी है पचास और डी है साठ प्रतिशत। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा फिफ्टी परसेंट आरक्षण मिलता है। ऑप्शन सी हो जाएगा, अपना बिहार का आंसर सी है, बिल्कुल राइट है उनका। चलिए अगला है प्रश्न उसको देखेंगे। दलित पैंथर्स, दलित दलित पैंथर्स कार्यक्रम से निम्नलिखित में कौन सा संबंधित नहीं है? दलित दलित पैंथर्स कार्यक्रम से निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं है? जल्दी से बताना है प्यारे बच्चों, यह कौन सा संबंध नहीं रखता? ऑप्शन ए है जाति प्रथा का उन्मूलन, बी है दलित सेना का गठन, डी है भूमिहीन गरीब की उन्नति और डी है औद्योगिक मजदूरों के शोषण से मुक्ति। तो आपको 24 नंबर प्रश्न का आंसर देना है। सतीश राज का है बी, अपना बिहार का बी है, अपना बिहार का 24 का बी बता रहे हैं, सोनू कुमार भी बी बताए हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा औद्योगिक मजदूर का शोषण से मुक्ति कराना ही आपको यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न उसको देख लेते हैं। प्रश्न नंबर आपका, इसका सही आंसर आपका डी था। अगला प्रश्न उसको देखेगा, बोलीविया, बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण था। जन बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण क्या था? ऑप्शन ए है पानी की कीमत में वृद्धि, ऑप्शन बी है खाद्यान्न की कीमत में वृद्धि, सी है पेट्रोल की कमी में वृद्धि और डी है जीवन रक्षक दवाओं की कीमतों में वृद्धि। तो बताना है बच्चों कि बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण क्या बना हुआ था। तो उस जैसा कि 25 नंबर प्रश्न का आंसर अपना बिहार का आया है ए, बिल्कुल सही है। अमित कुमार का भी ए है, सोनू कुमार का भी ए है, सतीश का भी है, सूरज कुमार का भी डी है। तो यहाँ देखिए इसका सही आंसर पानी में, पानी की कीमत में बढ़ोतरी हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, इसका सही आपका जनसंघर्ष हो जाता है। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न है, राजनीतिक दल का आशय है। राजनीतिक दल का आशय है, क्या आशय है? ऑप्शन ए है अफसरों के समूह से, ऑप्शन बी है सेनाओं के समूह से बनता है, ऑप्शन सी है व्यक्तियों के समूह से और डी है किसानों के समूह से। राजनीतिक दल का आशय किस पर टिका हुआ है? तो जल्दी से आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा जिसके पास जितना पब्लिक होगा, जितना ज़्यादा आदमी होगा, उसका उतना प्रचार होगा। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा प्यारे बच्चों। अमित कुमार का सी है, अपना बिहार का सी है, शिवांशका राज का भी सी आया है।
अगला प्रश्न उसको देखेंगे, लोकतंत्र सभी नागरिकों को देता है, क्या देता है? लोकतंत्र सभी नागरिकों को क्या देता है? ऑप्शन ए है असमान अवसर, बी है क्षणिक अवसर, सी है समान अवसरों को, और डी है उपयुक्त में से सभी। जल्दी से बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा प्यारे बच्चों, 27 नंबर प्रश्न का क्या हो जाएगा आंसर? तो सी हो जाएगा। अपना बिहार का डी है, शिवांश का राज का सी है, इसका सही आंसर सी हो जाएगा प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न है कि नए विश्व सर्वेक्षण के आधार पर भारतवर्ष में मतदाताओं की संख्या कितनी है? 27 नंबर प्रश्न का आंसर आपको 28 नंबर प्रश्न का आंसर बताना है बच्चों। 28 का क्या हो जाएगा आंसर? नए विश्व सर्वेक्षण के आधार पर भारतवर्ष में मतदाताओं की संख्या कितनी है? तो आपको बताना है बच्चों जल्दी से इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा 71 करोड़, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न उसको देखना है, लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है। लोकतंत्र की सफलता निर्भर निर्भर करती है, आपको बताना है। 29 नंबर प्रश्न का आंसर देना है, लोकतंत्र की सफलता निर्भर करती है। जल्दी से बताइएगा 29 नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर। याद रखना है लोकतंत्र की सफलता किस पर निर्भर करती है? तो नागरिकों की विवेकपूर्ण सहभागिता पर निर्भर करती है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। 29 नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, योजना आयोग के अध्यक्ष होते हैं। जी हाँ बच्चों जल्दी से बताइएगा, योजना योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? ऑप्शन ए है मुख्यमंत्री, बी है गृह मंत्री, सी है प्रधानमंत्री और डी है रक्षा मंत्री। तो बताइएगा 30 नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो याद रखिएगा योजना आयोग के मुख्य जो अध्यक्ष होते हैं वह प्रधानमंत्री होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, याद रखिएगा। और अभी के प्रधानमंत्री कौन है आप लोग बता सकते हैं कौन है, जो बच्चा बच्चा जानता है। जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि अभी जो वर्तमान का प्रधानमंत्री कौन है। अब चलिए अगला प्रश्न उसको देखते हैं। प्रश्न नंबर 31 है, भारतीय संदर्भ में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान आज़ादी के बाद है। 31 नंबर प्रश्न का आंसर देना है अब कि भारतीय संदर्भ में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान आज़ादी के बाद है। जल्दी से बताइएगा। जैसा शिवांशका राज का आंसर था श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी, हाँ बिल्कुल सही है आपका।
अब बताइए भारतीय संदर्भ में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान आज़ादी के बाद क्या रहा? जल्दी से आपको बताना है। ऑप्शन ए है घट गया है, बी है बढ़ता गया है, सी स्थिर है या डी सभी गलत है। तो इकतीस नंबर प्रश्न का आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर जो हो जाएगा प्राथमिक क्षेत्र का योगदान आज़ादी के बाद का हुआ है तो घटता गया है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। इकतीस का ए होगा, बढ़ता नहीं गया है, प्राथमिक जो है क्षेत्र का योगदान घटता गया है, याद रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा जी इकतीस नंबर प्रश्न का। अगला प्रश्न है दा, दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था किस ईस्वी में, कब लगाया था? रूपक कुमार आए हैं, हाय सर। जी हाँ हाय। आप लोग जल्दी से एक बार शेयर कर दें और क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तो ठीक है, नहीं तो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। तो बताइएगा दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। बत्तीस नंबर प्रश्न का आंसर आपको बताना है, कब लगाए थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ में नहीं, अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। तो एक मिनट, इसका सही आंसर आपको बताना है बच्चों, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी, अठारह सौ अड़सठ में नहीं होगा राष्ट्रीय आय, उन्नीस सौ अड़सठ ही होगा। आप लोग बढ़िया से एक बार देख लीजिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, जल्दी से आप लोग बताइएगा। दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था, तो इसका सही आंसर क्या होगा शिवांश का राजी सब कोई अपना बताइएगा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर ए होगा, अपना याद रखिएगा। अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में दादा भाई नौरोजी ने ही क्या किया था, तो राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। ऑप्शन ए हो जाएगा प्यारे बच्चों, ऑप्शन ए के साथ चलेंगे हम लोग। चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका तैतीस है, चेक एक प्रकार की मुद्रा है। याद रखना है बच्चों, चेक एक प्रकार की मुद्रा है। कैसी मुद्रा है आपको बताना है। ऑप्शन ए है साख मुद्रा है, बी ऋण मुद्रा है, सी शुद्ध मुद्रा है और डी मिश्रित मुद्रा है। तो जल्दी से बताइएगा, चेक आप लोग देखे होंगे ऐसा इस प्रकार से अब वो कागज जैसा बना होता है, लंबा होता है ना। तो तैतीस नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, साख है। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, ऑप्शन ए के साथ चलेंगे मित्रों। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, एटीएम, एटीएम के द्वारा पैसे निकाले जा सकते हैं। बताइएगा एटीएम के द्वारा पैसे निकाले जा सकते हैं। ऑप्शन ए है बारह घंटे, बी है छः घंटे, सी है चौबीस घंटे और डी है नौ घंटे। एटीएम से कितना टाइम तक हम लोग पैसे को निकाल सकते हैं? अमित कुमार का सी है, शिवांशका राज का सी है, अपना बिहार का सी है। इसका सही आंसर सी हो जाएगा प्यारे बच्चों। हम लोग ट्वेंटी फोर सेवन हम लोग पैसा निकाल सकते हैं, याद रखना है एटीएम से, ठीक है, एटीएम से। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, प्रश्न नंबर आपका पैंतीस है, भारत की वित्तीय राजधानी आपको किस शहर को माना जाता है? फाइनेंशियल कैपिटल, याद रखिएगा वित्तीय राजधानी किसे माना जाता है तो आपको बताना है। ऑप्शन ए है मुंबई, बी है दिल्ली, सी है पटना और डी है बंगलौर। तो बताइएगा भारत की वित्तीय राजधानी कहाँ माना जाता है? आपको जल्दी से बताना है। पैंतीस नंबर प्रश्न का आंसर सोनू कुमार यादव का यह है, सतीश का ये है और शिवांशका राज का ये है और अपना बिहार का बी बताया गया है, रूपक कुमार का ए है। इसका सही आंसर ए हो जाएगा, मुंबई को माना जाता है। चलिए अगला प्रश्न उसको देखिएगा, सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय कब बनी? जल्दी से बताना है, सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित विषय कब बनी? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ उन्नीस, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ अठारह, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ चौदह। तो बताइएगा इसका सही आंसर जो हो जाएगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा सहकारिता प्रांतीय सरकारों का हस्तांतरित किस विषय का कब बनी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में बना था। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा जी, याद रखना है ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, रोजगार एक सेवा एक दूसरे के है, क्या है? रोजगार एक सेवा एक दूसरे के क्या है? ऑप्शन आपके पास है परस्पर है, ऑप्शन बी है उल्टा है, सी विरोधी है और डी तीनों है। तो जल्दी से बताइएगा इसका सही आंसर क्या है। तो रोजगार एक प्रकार का मतलब की बात यही है कि रोजगार एक सेवा दूसरे सेवा के परस्पर चलती है, तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा मित्रों, याद रखिएगा। उल्टा है, विरोधी है, विरोधी कहले रहते जी, है ना, तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, वैश्वीकरण का अर्थ है, वैश्वीकरण का क्या अर्थ होता है? अड़तीस नंबर प्रश्न को आप लोग को बताना है बच्चों जल्दी से। वैश्वीकरण का अर्थ क्या होता है इसको आपको बताना है। तो वैश्वीकरण का अर्थ जो होता है याद रखिएगा प्यारे बच्चों कि व्यापार, पूंजो, तकनीक हस्तांतरण, सूचना प्रवाह द्वारा देश का अर्थव्यवस्था का विषय विश्व अर्थव्यवस्था के साथ समन्वय को ही वैश्वीकरण का अर्थ कहा जाता है। ऑप्शन आपका इसका बी हो जाएगा, याद रखना है दोस्तों, ऑप्शन बी के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मानव जनित आपदा है? जी हाँ बच्चों, जल्दी से बताइएगा मानव जनित आपदा कौन सा है? ऑप्शन ए है सांप्रदायिक दंगा, ऑप्शन बी है आतंकवाद और सी है महामारी और डी है इनमें से सभी। इसका सही सीधा सीधा आप लोग को बताना है, इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। जी हाँ, सतीश राज का उनचालीस का डी है। बहुत बढ़िया, रूपक का बी आया था। चलिए इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। प्यारे बच्चों याद रखिएगा, सांप्रदायिक दंगा आदमी कराता है, आतंकवाद भी आदमी होता है, महामारी भी आपको कहता है आदमी के द्वारा ही उत्पन्न किया जाता है। इसका सही आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है उसको देखना है, स्थल पर होने वाले कंपन को किस नाम से जानते हैं? जी हाँ आप लोग बताइए, ये तो एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है कि स्थल पर कंपन होने वाले को किस नाम से जानते हैं। आप लोग के पास आवाज़ जा रही है तो जल्दी से आप लोग चैनल को शेयर कर दें वीडियो को और लाइक करना ना भूलें। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चालीस का सी हो जाएगा प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया, जिसका आंसर सी है उनका लाजवाब है। अगला प्रश्न है कि रंपा विद्रोह कब हुआ था? याद रखिएगा रंपा विद्रोह कब हुआ था आपको बताना है। इकतालीस नंबर प्रश्न का आंसर देना है प्यारे बच्चों। शिवांश का राज नेट नहीं चल रहा है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, रंपा विद्रोह को देखेंगे। रंपा विद्रोह कब हुआ था? तो रंपा विद्रोह हुआ था 1916 ईस्वी में हुआ था प्यारे बच्चों, 1916 ईस्वी में। अमित कुमार का सी है। चलिए तो यहाँ अमित कुमार का ए भी आ गया आंसर, इसका सही आंसर ए हो जाएगा प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? जी हाँ बच्चों जल्दी से बताइएगा, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? तो ये भी 1916 में हुआ था, याद रखिएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वर्ष अधिवेशन पारित हुआ था? आपको बताना है अब पूर्ण स्वराज की मांग कब पारित हुआ था। तैतालीस नंबर प्रश्न का आंसर देना है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतीस बयालीस का ए हो जाएगा, बिल्कुल बढ़िया है। उन्नीस सौ उनतीस से लाहौर में हुआ था, याद रखना है प्यारे बच्चों। अब अगला प्रश्न है, गदर पार्टी की स्थापना किसने और कब किया था? ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है, टेंथ क्लास का क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो गदर पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में लाला हरदयाल ने किया था। ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? तो सी हो जाएगा। तैतालीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी हो जाएगा जी। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, पैंतालीस नंबर प्रश्न के ओर चलते हैं। चौवालीस के बाद पैंतालीस है, असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था?
आपको फिर से क्वेश्चन वही आ गया है, तो बताइएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। आपको पहला या दूसरा क्वेश्चन आया था तो इसका सही आंसर दिसंबर 1920 नागपुर में हुआ था, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, जालियांवाला बाग हत्याकांड किस तिथि को हुआ था? आप लोग जानते हैं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हो जाएगा। छियालीस का प्रश्न ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए छियालीस नंबर प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा प्यारे बच्चों। मात्र दो पब्लिक देख रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा है मुझे। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्रा से शुरू हुआ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किससे शुरू हुआ था? आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। सैंतालीस नंबर प्रश्न का आंसर देना है प्यारे बच्चों। सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से कहाँ चालू हुआ था, कब हुआ था और कहाँ से स्टार्ट हुआ था, तो ऑप्शन आपको सी हो जाएगा, याद रखना है। छः सैंतालीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी हो जाएगा, डांडी यात्रा से हुआ था, डांडी मार्च उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ तीस में हुआ था जी। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन आपके पास चार है, जल्दी से बताइए, आपका आंसर का मुझे इंतजार है। इसका सही आंसर हो जाएगा, स्थापना किसने किया था, तो ऑप्शन आपको सही हो जाएगा उन्नीस सौ तेईस, उन्नीस सौ तेईस नहीं होगा, हेडगवार ने किया था, उन्नीस सौ पच्चीस हो जाएगा, उन्नीस सौ पच्चीस हो जाएगा प्यारे बच्चों, याद रखिएगा उन्नीस सौ पच्चीस के वी हेडगवार ने किया था, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा प्यारे बच्चों, उन्नीस सौ पच्चीस, ठीक है। अगला प्रश्न है, वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि, याद रखिएगा सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दिया गया था? अड़तालीस उनचास नंबर प्रश्न का आंसर बताना है प्यारे बच्चों, आप लोग शेयर नहीं कर पा रहे हैं, मात्र दो चार पब्लिक देख रहे हैं। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि मिला था बारदोली आंदोलन में, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, उनचास नंबर प्रश्न का ए हो जाएगा। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के साथ शासक के समर्थन में शुरू हुआ था? खिलाफत आंदोलन भारत में जब कब और किस देश के शासक के सहयोग से हुआ था, आपको बताना है। पचास नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, तो उन्नीस सौ बीस तुर्की के आपको देश के समर्थन के साथ हुआ था, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, प्रश्न नंबर आपका इक्यावन है, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? सिपाही विद्रोह कब हुआ था प्यारे बच्चों? इक्यावन नंबर प्रश्न का आंसर देना है। तो सिपाही विद्रोह जो हुआ था याद रखना है, सिपाही विद्रोह को ही सत्रह आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मानी जाती है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। जिसमें आप लोग जानते होंगे मंगल पांडे का नाम सुने होंगे, मंगल पांडे, मंगल पांडे, का नाम सुने होंगे। तो यहाँ पर आपको चर्बी वाले कारतूस भी मिल जाएंगे, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है उसको देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? आप लोग जानते हैं, जल्दी से बताइएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बावन नंबर प्रश्न का आंसर देना है मित्रों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही हो जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी, ऑप्शन बी के साथ चलेंगे प्यारे बच्चों, डब्ल्यू सी बनर्जी इनको कहा जाता है। अब चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न तिरपन है कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष किया था? जी हाँ, आप बताइएगा, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1916 में किए थे, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न है तिरपन नंबर प्रश्न का आंसर डी हो जाएगा 1916। अगला प्रश्न याद रखिएगा, प्रश्न नंबर आपका क्या है, चौवन है। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? आपके पास अवेलेबल है चार ऑप्शन, जल्दी से बताइएगा ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? तो वह किया था, आप लोग को बताना है। चौवन नंबर प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा, राजा राम मोहन राय ने किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। रा-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? जी हाँ बच्चों, जल्दी से बताइएगा। पचपन नंबर प्रश्न का आंसर बताना है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से बताइएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो वह हुआ था 1885 ईस्वी में, याद रखिएगा अठारह सौ पचासी, पचासी ईस्वी में। और इसका जो अध्यक्ष थे याद रखना है ए ओ ह्यूम थे, और ए ह्यूम और इसका राष्ट्रीय कांग्रेस जो बने, कांग्रेस पार्टी का जो प्रथम अध्यक्ष के रूप में थे डब्ल्यू सी बनर्जी। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका छप्पन है, हिंदुस्तान रिव्यू, इस हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया था? हिंदुस्तान रिव्यू के प्रकाशन किसने आरंभ किया था? ऑप्शन आपका ए है रामकृष्ण वर्मा, बी है श्री कृष्ण सिंह, सी है मजरुल हक और डी है सच्चिदानंद सिन्हा। तो हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया था? तो सच्चिदानंद सिन्हा किए थे। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा प्यारे भाइयों। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो जो भी देगा वो का होगा, तो पंडित या साधु महान या तो जो भी रह सकते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिए थे। वेदों की ओर लौटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा प्यारे भाइयों। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय trade union foundation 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 अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से बताइएगा, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन के फाउंडेशन कब हुई थी स्थापना? जल्दी से बताइएगा। तो इसका सही हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन आपको डी दिख रहा होगा प्यारे भाइयों, याद रखिएगा ऑप्शन डी के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे। शिवांश का राज का बी है। अखिल भारतीय यूनियन ट्रेड फाउंडेशन की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से आप लोग बताइएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, प्रश्न नंबर उनसठ की ओर बढ़ते हैं। गांधी जी ने गांधी जी ने भारत में सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया था? जल्दी से बताइएगा, गांधी जी ने आपका पहला प्रयोग कहाँ किया था? आपको जल्दी से बताना है बच्चों। तो उनसठ नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा चंपारण में। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही हो जाएगा मित्रों, याद रखना है, ऑप्शन ए हो जाएगा चंपारण में। तो किस लिए किया गया था? तो नील की खेती के लिए किया गया था, याद रखिएगा, नील की खेती के लिए, है ना। ऐसा आंदोलन या इस सत्याग्रह का नाम तिनकठिया आंदोलन भी रखा गया था। अब चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। प्रश्न नंबर आपका साठ है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी आ, की स्थापना किसने किया था? भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया था? जल्दी से आपको बताना है प्यारे बच्चों। तो आपको क्वेश्चन नंबर साठ है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा एम एन राय हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। चलिए साठ का ए हो जाएगा प्यारे भाइयों। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी महात्मा गांधी ने किस पत्र का संपादन किया था? जी हाँ बताइएगा, महात्मा गांधी ने किस पत्र का संपादन किया था प्यारे भाइयों? तो इकसठ नंबर प्रश्न का आंसर आपको बताना है, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा यंग इंडिया हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी दिख रहा होगा। अगला प्रश्न है उसको देखिएगा, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दिया था? बताना है गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दिया था प्यारे भाइयों। जैसा कि शिवांशका राज का आंसर आ रहा है, अमित कुमार का आ रहा है, सोनू कुमार का आ रहा है, सतीश कुमार का आ रहा है, ठीक है।
तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे भाइयों, जल्दी से बताना है। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो जल्दी से आपको बताना है, जिसका भी आंसर आएगा उसका मैं आपका कमेंट पढ़ जाऊंगा। इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह रविंद्रनाथ टैगोर हो जाएगा। शिवांशका राज, सोनू कुमार, सतीश राज, सभी का आंसर ये है, बिल्कुल बढ़िया, ऑप्शन ए हो जाएगा, रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था। अगला प्रश्न है उसको देखिएगा, प्रश्न नंबर आपका तिरसठ है, पूर्ण स्वराज दिवस कब मनाया जाता है? पूर्ण स्वराज दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है। तिरसठ नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था, ऑप्शन आपको ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है चौसठ, चंपारण आंदोलन कब शुरू हुआ था? बताना है जल्दी से। चंपारण आंदोलन जो हुआ था बिहार में हुआ था, वह कब शुरू हुआ था? याद रखना है, गांधी जी का प्रथम था, गांधी जी का प्रथम आंदोलन यहाँ से ही शुरू किए थे सत्याग्रह। तो चौसठ नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, याद रखिएगा, तो चौसठ का बी हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, 1917 से प्रारंभ किए थे आपका जो गांधी जी थे पहला सत्याग्रह। चलिए अगला प्रश्न उसको देखेंगे। किस किस अधि, अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था? तो याद रखिएगा जल्दी से प्यारे भाइयों बताइएगा, किस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था? पैंसठ नंबर प्रश्न का आंसर देना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1909 ईस्वी में पृथक्करण का आपको प्रतिनिधित्व करने का प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, निम्न में से किस किसे सीमांत गांधी या बादशाह खान कहा जाता है? बताना है प्यारे बच्चों, इसमें से किसे सीमांत गांधी या तो आपको बादशाह खान के नाम से जानते हैं। छियासठ नंबर प्रश्न का आंसर आ जाएगा, ऑप्शन आपका हो जाएगा ए, खान अब्दुल गफ्फार खान को, ऑप्शन ए के साथ चलेंगे मित्रों। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, प्रश्न नंबर आपका सड़सठ है, अली मुसलियार अली मुसलियार ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? बताइएगा बच्चों, अली मुसलियार ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? ऑप्शन ए है रंपा विद्रोह, बी है खोंड विद्रोह, सी है संथाल विद्रोह और डी है मोपला विद्रोह। जल्दी से बताइएगा इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। अली मुसलियार ने जो क्या किसका नेतृत्व किया था, किस विद्रोह का, तो वह मोपला विद्रोह हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, प्रश्न नंबर आपका अड़सठ है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब वापस आए थे? जी हाँ बच्चों बताइएगा, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे? तो अड़सठ नंबर प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा 1915। याद रखिएगा 1915 में भारत आए थे और 1917 में पहला अधिवेशन चालू किए थे, सत्याग्रह चालू किए थे, वह बिहार था।
और बिहार किसके कहने पर आए थे गांधी जी? तो वह थे राजकुमार शुक्ल। याद रखिएगा, ऑप्शन आपको इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न है उसको देखिएगा, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, किस वर्ष हुई थी? जल्दी से बताइएगा, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उनहत्तर नंबर प्रश्न का जो आंसर हो जाएगा प्यारे भाइयों, ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ऑप्शन दिख रहा है क्या? तो ऑप्शन दिख रहा है बी, उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा, उन्नीस सौ छह ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुआ था। ऑप्शन बी के साथ चलेंगे। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे, हिंदू महासभा की स्थापना किसने की थी? हिंदू महासभा की स्थापना किसने की थी? तो सत्तर नंबर प्रश्न का आंसर आपको बताना है कि हिंदू महासभा की स्थापना किसने की थी। आपको जल्दी से इसका आंसर कमेंट करना है प्यारे बच्चों। मैं शायद आप लोग के टाइम पर ही क्वेश्चन करा रहा हूँ, तो जितने भी बच्चे हैं जल्दी से अपना आंसर कमेंट करके बताइएगा हमें कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। सत्तर नंबर प्रश्न का आंसर बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मदन मोहन मालवीय। ऑप्शन आपको क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा प्यारे भाइयों। अगला प्रश्न है उसको देखेंगे, स्वराज पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? जी हाँ बताइएगा, स्वराज पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन आपको दिख रहा है प्यारे भाइयों, जल्दी से बताना इकहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा। तो स्वराज पार्टी के जो अध्यक्ष थे वह थे चितरंजन दास। ऑप्शन आपका हो जाएगा, आपको बिंदास सी बनाना है, चितरंजन दास। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? जी हाँ, बहत्तर नंबर प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? प्यारे बच्चों मैं सभी का आंसर देख रहा हूँ, वह आपको बताना है कि आ, क्या है, तो साइमन कमीशन भारत कब आया था, जल्दी से बताइएगा। इसी में आपको कहा था कि साइमन कमीशन में ही लाला लाजपत राय का मृत्यु हुआ था लाठीचार्ज के बाद। तो बताइएगा साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो आया था तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को आया था। ऑप्शन बी के साथ चलेंगे प्यारे भाइयों। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, चौरी चौरा कांड कब घटित हुआ था? जी हाँ याद रखिएगा प्यारे बच्चों, चौरी चौरा घाट कांड कब आ, क्या हुआ था? तो घटित हुआ था। आपको बताना है तिहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर। तो याद रखिएगा फरवरी 1922 में हुआ था। पाँच फरवरी 1922 को यह घटना घटी थी। ऑप्शन ए हो जाएगा। बहुत का है तो नजदीक मामला दिया गया है ना, वाह। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन के अध्यक्ष कौन थे? जी हाँ बताइएगा, साइमन कमीशन के अध्यक्ष कौन थे प्यारे भाइयों? ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। ऑप्शन ए है लॉर्ड इरविन, बी है sir John Simon, C D C है ऊपर नीचे होल है जी। ऑप्शन ए है इरविन, बी है आपको मैकडोनाल्ड, सी है सर जॉन साइमन, और यहाँ पर देखिएगा डी में है लॉर्ड लिटन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा प्यारे भाइयों? इसका सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा सर जॉन साइमन, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए चौहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर साइमन कमीशन का जो अध्यक्ष थे सर जॉन साइमन थे। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? आपको बताना है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो संस्थापक जो थे आप लोग को पता होगा कि कौन थे, तो ये थे ए ओ ह्यूम। याद रखिएगा A O Hume, Allan Octavian Hume. Option आपका बी दिख रहा होगा, ऑप्शन बी बी के साथ चलेंगे। याद रखिएगा संस्थापक कौन थे? तो ए ओ ह्यूम थे, और इसका अध्यक्ष कौन थे? तो W C Banerjee, Vyomesh Chandra Banerjee. Option आपको यहाँ देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा बी, और इसका अध्यक्ष कौन थे? तो डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला प्रश्न उसको देखेंगे, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन कब वापस लिया था? लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन कब वापस लिया था? ऑप्शन ए है 1905, ऑप्शन बी है 1906, 1907, ऑप्शन सी है और ऑप्शन डी 1911 है। प्यारे बच्चों तो बताइएगा छिहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? तो छिहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर सतीश राज का है आपका, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। याद रखना है प्यारे भाइयों, लॉर्ड हार्डिंग ने बंगाल विभाजन को वापस लिया था उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, और लॉर्ड जो कर्जन था, याद रखना है लॉर्ड कर्जन 1905 ईस्वी में बंगाल को विभाजन किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी। चलिए अगला प्रश्न है उसको देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ हुई थी? सतहत्तर नंबर प्रश्न को बताना है आंसर। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो स्थापना हुआ था वह मुंबई में हुआ था। ऑप्शन आपका बी दिख रहा होगा। अब देखिएगा अगला प्रश्न है, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब पारित हुआ था? बताना है प्यारे भाइयों कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब पारित हुआ था। आपको जल्दी से इसका आंसर कमेंट करके बताना है। तो याद रखिएगा वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट का जो पारित हुआ था वह उन्नीस सौ अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न उसको देखिएगा, बंगाल विभाजन कब हुआ था? क्वेश्चन आ गया जी, बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल विभाजन जो हुआ था आप लोग को पता होगा। उनासी नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? तो उनासी नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग को दिख रहा है 1905। मैं अभी बतलाया था कि 1905 ईस्वी में क्या किया गया था, तो बंगाल का विभाजन किया गया था। याद रखना है 1905 ईस्वी में। ऑप्शन बी हो जाएगा भाइयों। किसके द्वारा हुआ था? तो अभी मैं बतलाया था कि लॉर्ड कर्जन के द्वारा हुआ था, लॉर्ड कर्जन के द्वारा हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न को देखेंगे।
प्रश्न नंबर आपका क्या है? तो 80 है और आज का लास्ट क्वेश्चन है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? याद रखिएगा प्यारे भाइयों, जल्दी से इसका बताना है। आज का आज का लास्ट क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग इसका आंसर बताइएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो फॉरवर्ड ब्लॉक का जो स्थापना किए थे वह कौन किए थे, आप लोग को जल्दी बताना है। जैसा कि शिवांशका राज का डी है, नीतू कुमारी का डी है, सोनू कुमार का डी है, सतीश राज का डी है। और देखते हैं कितने बच्चे आंसर करते हैं। इसका सही आंसर जो हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सुभाष चंद्र बोस ने इस आपको संगठन के यानी कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे। इस संगठन का जो स्थापक संस्थापक थे वह सुभाष चंद्र बोस थे। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा प्यारे भाइयों। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कल। Thanks for watching this video, thanks for watching. आप लोग इसी तरीका से जुड़े रहें और आप लोग को शायद पता होगा this video, शायद आप लोगों को पता होगा कि जो आपके जो चैनल है यानी कि जो आपको the Vision classes all subject का जो जितने भी फैमिली हैं उनको पता होगा कि आज चैनल का क्या हो गया है, थ्री के आपको सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गया है। जल्दी से आप लोग और शेयर कर दें ताकि और जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ते रहे। चलिए आप लोग को थ्री के यानी कि तीन हज़ार सब्सक्राइबर होने की खुशी के लिए आपको thank you बोला जाता है। चलिए thanks for watching this video. सभी को शुभ रात्रि, फिर मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद। अमरजीत कुमार।